स्वास्थ्य के लिए योग, दिशा संचलन। सोते हुए जब आप कुछ घंटों तक लेट कर सोते हैं तो आपके जोड़ों में चिकनाई लाने वाले द्रव्य शांत हो जाते हैं और उनका संचार नहीं होता। इसीलिए जब आप जागते हैं तो शरीर मांग करता है कि पहले आप अपने जोड़ों में चिकनाई लाएं। बाहों का दिशा चलन ऐसा करने का एक सरल तरीका है। इससे चोट लगने का जोखिम नहीं होता और मांसपेशियों की कसरत भी हो जाती है। जोड़ों में ऊर्जा गांठों का एक जमाव होता है, इसीलिए उन्हें सक्रिय करते हुए प्रणाली में हर चीज को काम करने के लिए प्रज्वलित किया जा सकता है।
अभ्यास करते समय कुछ बातों का ध्यान रखें। कृपया इस अभ्यास को खाना खाने के तुरंत बाद न करें। इसे हल्के या खाली पेट की स्थिति में करना सबसे अच्छा होगा। यह अभ्यास काफ़ी सरल है और चार साल से ज़्यादा उम्र का कोई भी व्यक्ति इसे कर सकता है। अगर आप चश्मा पहनते हैं तो अभ्यास करते समय कृपया उसे उतार दें। अब हम उपयोग का पहला भाग सीखेंगे। इसे बाहों का दिशा चलन कहते हैं। हम यह अभ्यास चार अलग-अलग दिशाओं में करेंगे। हम पहली दिशा का प्रदर्शन देखेंगे, कृपया ध्यान दें। आपको यह इस प्रकार से करना है। अपने पैरों को एक आरामदेह दूरी पर और एक दूसरे से समानांतर या पैरेलल रखते हुए खड़े हो जाएं। आंखें बंद। सांस अंदर लेते हुए अपने हाथों को अपने कंधों के ठीक सामने लेकर आएं। यह शुरुआती स्थिति है। पहली दिशा बगल की है। सांस छोड़ते हुए अपनी बाहों को अपनी बगल में सीधा कीजिए। कलाई बाहर की दिशा में घूमनी चाहिए। जब आपकी बाहें पूरी सीधी हो जाएं, तब आप सांस लेते हुए उन्हें वापस अंदर लाएं। अब आपकी कलाई अंदर की दिशा में घूमनी चाहिए। यह एक चक्र या एक साइकिल है। आपको इसे तीन बार करना है। आपको कलाइयां घुमाने के साथ अपने हाथ खोलने और बंद भी करने हैं। सभी मांसपेशियां तनाव में हैं, जैसे कि आप किसी चीज को धकेल रहे हैं, जैसे कि स्क्रू ड्राइवर। अपनी बाहों में जितना हो सके उतना तनाव पैदा कीजिए, लेकिन बाकी के शरीर में कोई भी तनाव नहीं होना चाहिए।
तो जब आपकी बाहें बाहर जा रही हों, तब हमेशा आपको सांस बाहर छोड़नी है और कलाइयों को बाहर की दिशा में घुमाना है। जब आपकी बाहें अंदर आ रही हों, तब हमेशा आपको सांस अंदर लेनी है और कलाइयों को अंदर की दिशा में घुमाना है। अब हम तीन चक्र साथ में करेंगे। कृपया खड़े हो जाएँ। ये सुनिश्चित कर लें कि आपके आसपास पर्याप्त जगह है। अपने पैरों को एक आरामदायक दूरी पर और एक दूसरे के साथ समानांतर या पैरेलल रखते हुए खड़े हो जाएँ। आँखें बंद। सांस अंदर लेते हुए अपने हाथों को बिल्कुल अपने कंधों के सामने लेकर आएँ। यह शुरुआती स्थिति है। सांस बाहर छोड़ते हुए अपनी बाहों को बगल की दिशा में सीधा करें। कलाइयाँ बाहर की दिशा में घूमनी चाहिए। जब आपकी बाहें पूरी तरह से सीधी हो जाएँ, तब सांस अंदर लेते हुए उन्हें अंदर की दिशा में लाएँ। अब आपकी कलाइयाँ अंदर की तरफ घूमनी चाहिए। यह एक चक्र है। हम इसे दो बार और करेंगे। दूसरा चक्र। आपको सिर्फ कलाइयाँ ही नहीं घुमानी, कलाइयाँ घुमाने के साथ-साथ अपने हाथ खोलने और बंद भी करने हैं। अपनी बाहों में ज्यादा से ज्यादा तनाव पैदा करें। यह तनाव बाकी के शरीर में नहीं फैलना चाहिए। और तीसरा चक्र। जब आपकी बाहें बाहर जा रही हों, आपको हमेशा सांस बाहर छोड़नी है और कलाइयों को बाहर की दिशा में घुमाना है। जब आपकी बाहें अंदर आ रही हों, आपको हमेशा सांस अंदर लेनी है और कलाइयों को अंदर की दिशा में घुमाना है। अभ्यास खत्म होने के बाद कृपया आराम से बैठ जाएँ। अब हम कुछ सामान्य सुधारों को देखेंगे जिन्हें आपको अभ्यास करते समय ध्यान में रखना है। इसे अच्छे से समझने के लिए यह याद रखें कि जब आपकी बाहें बाहर जा रही हों, तब हमेशा आपकी कलाइयाँ बाहर की दिशा में घूमेंगी। आपको इस तरह बाहर घुमाना है। जब आपकी बाहें अंदर आ रही हों, तब हमेशा आपकी कलाइयाँ अंदर की दिशा में घूमेंगी। आपको इस तरह अंदर घुमाना है। आप इसे जल्दबाजी में या फिर बिना ध्यान दिए कम तनाव के साथ न करें।
आप इसे धीरे-धीरे अपनी बाहों में ज़्यादा से ज़्यादा तनाव पैदा करते हुए करें, लेकिन यह तनाव बाकी के शरीर में नहीं फैलना चाहिए। बाकी का शरीर ढीला और आरामदायक होना चाहिए। अभी हमने देखा कि एक दिशा में अभ्यास कैसे करना है। अब हम सभी चारों दिशाओं में अभ्यास देखेंगे, कृपया ध्यान दें। शुरुआती स्थिति, हाथ आपके कंधों के बिल्कुल सामने, आँखें बंद। पहली दिशा है बगल की। सांस बाहर छोड़ते हुए अपनी कलाइयों को बाहर घुमाते हुए बाहों को बगल की दिशा में सीधा करें। सांस अंदर लेते हुए कलाइयों को अंदर घुमाते हुए बाहों को वापस अंदर लाएँ। ध्यान दें कि कैसे बाहें हमेशा कंधों के साथ एक सीध में आगे बढ़ रही हैं। यह एक चक्र है। आप इसे तीन बार करेंगे। दूसरी दिशा आगे की है। सांस बाहर छोड़ते हुए अपनी बाहों को आगे सीधा करें। कलाइयाँ बाहर की दिशा में घूमनी चाहिए। जब आपकी बाहें पूरी तरह से सीधी हो जाएँ, तब सांस अंदर लेते हुए उन्हें वापस लेकर आएँ। अब आपकी कलाइयाँ अंदर की दिशा में घूमनी चाहिए। पूरे समय यह ध्यान रखें कि आप बाहों में जितना हो सके उतना तनाव पैदा कर रहे हैं। यह एक चक्र है, आप इसे तीन बार करेंगे। तीसरी दिशा ऊपर की है। सांस बाहर छोड़ते हुए अपनी बाहों को ऊपर की दिशा में सीधा करें। आपकी कलाइयाँ बाहर की दिशा में घूमनी चाहिए। फिर सांस अंदर लेते हुए अपनी बाहों को नीचे ले आएँ। अब आपकी कलाइयाँ अंदर की दिशा में घूमनी चाहिए। एक बार फिर से यह एक चक्र है। आपको ऐसा तीन बार करना है। और चौथी दिशा है नीचे की। सांस बाहर छोड़ते हुए अपनी बाहों को नीचे की दिशा में सीधा करें। अब आपकी कलाइयाँ बाहर की दिशा में घूमनी चाहिए। जब आपकी बाहें पूरी तरह सीधी हो जाएँ, अपनी बाहों को ऊपर ले आएँ। अब आपकी कलाइयाँ अंदर की दिशा में घूमनी चाहिए। यह एक चक्र है, आप इसे तीन बार करेंगे। अब हम चारों दिशाओं के तीन चक्र एक साथ करेंगे। कृपया खड़े हो जाएँ। शुरुआती स्थिति, पैर आरामदायक दूरी पर रखें। इस बात का ख्याल रखें कि आपके पैर एक दूसरे से समानांतर या पैरेलल हैं। हाथ कंधों के बिल्कुल सामने। ये सुनिश्चित करें कि आपका सिर सीधा है। आँखें बंद। पहली दिशा बगल की है। सांस बाहर छोड़ते हुए, कलाइयों को बाहर की दिशा में घुमाते हुए बाहों को बगल की दिशा में सीधा करें।
सांस अंदर लेते हुए कलाइयों को अंदर की दिशा में घुमाते हुए बाहों को वापस ले आएं। दूसरा चक्र, सांस बाहर छोड़ते हुए बाहों को सीधा करें। ये सुनिश्चित करें कि आपकी बाहें आपके कंधों के साथ ठीक सीधे बढ़ रही हैं। सांस अंदर लेते हुए उन्हें वापस ले आएं। तीसरा चक्र, बाहों को सीधा करते हुए सांस पूरी तरह बाहर छोड़नी है। और बाहों को वापस लाते हुए सांस पूरी तरह अंदर लेनी है। जब आप शुरुआती स्थिति पर पहुंच जाएं तो दिशा बदल लें। दूसरी दिशा आगे की है। सांस बाहर छोड़ते हुए अपनी बाहों को आगे की दिशा में सीधा करें। कलाइयां बाहर की दिशा में घूमनी चाहिए। जब आपकी बाहें पूरी तरह से सीधी हो जाएं, तब सांस अंदर लेते हुए उन्हें वापस लेकर आएं। अब आपकी कलाइयां अंदर की दिशा में घूमनी चाहिए। दूसरा चक्र, यह पक्का करें कि आप जितना ज्यादा से ज्यादा हो सके उतना तनाव पैदा कर रहे हैं। तीसरा चक्र, कलाइयों के घूमने के साथ हाथ खुलने और बंद होने चाहिए। जब हाथ खुलें तो आपकी पांचों उंगलियां फैल जानी चाहिए। तीसरी दिशा ऊपर की है। सांस बाहर छोड़ते हुए अपनी बाहों को ऊपर की दिशा में सीधा करें। आपकी कलाइयां बाहर की दिशा में घूमनी चाहिए। एक बार फिर से सांस अंदर लेते हुए अपनी बाहों को नीचे ले जाएं। अब आपकी कलाइयां अंदर की दिशा में घूमनी चाहिए। दूसरा चक्र, हाथ आपके कंधों के साथ ठीक सीधे बढ़ने चाहिए।
तीसरा चक्र, इसे तेजी से मत करें, इसे धीरे-धीरे ध्यान देते हुए करें। चौथी दिशा नीचे की है। सांस बाहर छोड़ते हुए अपनी बाहों को नीचे की दिशा में सीधा करें। आपकी कलाइयां बाहर की दिशा में घूमनी चाहिए। सांस अंदर लेते हुए अपनी बाहों को ऊपर ले जाएं। अब आपकी कलाइयां अंदर की दिशा में घूमनी चाहिए। दूसरा चक्र, यह पक्का करें कि आप सांस रोक नहीं रहे। तीसरा चक्र, हाथ कंधों के साथ ठीक सीधे आगे बढ़ने चाहिए आपके शरीर के बगल में। जब आपका अभ्यास खत्म हो जाए, आप आराम से बैठ जाएं।
योग में हम इस मानव तंत्र को पाँच परतों के रूप में देखते हैं। शरीर की पाँच परतें। योगिक प्रणाली में मन जैसा कुछ नहीं होता। हर चीज को शरीर की तरह देखा जाता है।